UDISE प्लस पोर्टल के ड्रॉप बॉक्स से छात्रों के नाम कैसे हटाएँ, आज इसे हम समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि जैसे हम स्कूल के यूज़र आईडी और पासवर्ड से UDISE प्लस पोर्टल पर लॉगिन करते हैं तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है, जहां प्रोग्रेशन एक्टिविटी वाला ऑप्शन ओपन करने पर तीन ऑप्शन आ जाते हैं, जिसमें थर्ड ऑप्शन दिया रहता है ड्रॉप बॉक्स का। इस पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि आपके स्कूल के ड्रॉप बॉक्स में कितने छात्र हैं, अर्थात इन छात्रों को आपको हटाना होगा, क्योंकि वरिष्ठ कार्यालय से आपके पास भी मैसेज आया होगा कि आपके लॉगिन पर जितने भी छात्र ड्रॉप बॉक्स में हैं उन्हें आप इंपोर्ट करें। अब इसे जैसे हम ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद में आप देखेंगे कि कुछ छात्रों के नाम इसमें ज़रूर आते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर सात आठ छात्रों के नाम आए हुए हैं ड्रॉप बॉक्स में। अब इन्हें कैसे हटाएं इसे हम समझते हैं। सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं कि जो नाम आए हैं आखिर वे कौन से छात्र हैं। सामान्य शब्दों में यदि इसे हम समझें तो जो छात्र ड्रॉप बॉक्स में प्रदर्शित हो रहे हैं वे शाला त्यागी छात्र हैं, अर्थात 18 वर्ष तक के जो छात्र हैं इन्हें हमें शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ना है। अब प्रश्न आता है कि जो छात्र इसमें प्रदर्शित हो रहे हैं इन्हें कैसे हटाना है, तो इसके हटाने के केवल दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि इसे आप इंपोर्ट कर लें। इंपोर्ट करेंगे तो यहाँ से छात्र हट जाएगा, लेकिन इसमें प्रश्न आता है कि संबंधित छात्र को जैसे आपने ही हटाया है, टीसी इशू कर दिया इसकी और आपकी शाला से छात्र को आपने हटा दिया, अर्थात छात्र जो है किसी अन्य शाला में अध्ययन करने चला गया है और इस कारण से आपने टीसी इशू करके इस छात्र को हटा दिया। जब छात्र आपकी शाला में पढ़ नहीं रहा है तो ऐसे छात्र को आप इंपोर्ट नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी शाला में वो अध्ययनरत है ही नहीं। तब ऐसी कंडीशन में आपको करना क्या है, सबसे पहला कार्य तो इसमें जो करना है आपको कि आपके ड्रॉप बॉक्स में जितने भी छात्र प्रदर्शित हो रहे हैं इनका सर्वे करना है कि आखिर छात्र है कहाँ। यदि छात्र शाला त्यागी है, उसने किसी भी शाला में प्रवेश नहीं लिया है, तो हमें कन्वेंस करना है उस छात्र को, उनके पालकों को, कि वो संबंधित छात्र को शाला भेजे। और जब छात्र शाला आने लगेगा तब सिंपली जो इंपोर्ट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आपको छात्र को अपनी शाला में मैप कर लेना है UDISE प्लस पोर्टल पर। लेकिन यहाँ पर दूसरा प्रश्न कि छात्र हमारी शाला में अध्ययनरत नहीं है, हमने सर्वे किया, वो किसी अन्य शाला में अध्ययनरत हो चुका है, किसी अन्य शाला में पढ़ने लगा है, तब यहाँ पर हमें प्रयास करना है। चूंकि हमने सर्वे कर लिया और सर्वे के बाद में हमने पाया कि संबंधित जो छात्र है किसी अन्य शाला में, उस शाला की जानकारी हमने ले लिया है, उस शाला में वो अध्ययनरत है, तब ऐसी कंडीशन में हमें अपने वरिष्ठ कार्यालय में इसकी सूचना देना है कि संबंधित शाला में जो छात्र है वो अध्ययनरत है, कृपया उस छात्र को वहां पर मैप कराएं। अब यहाँ पर एक कंडीशन और निर्मित हो जाती है कि कई बार आपने देखा होगा कि किसी एक छात्र का डमी पीएन नंबर जारी हो जाता है। जैसे हम छात्रों को जोड़ते हैं UDISE प्लस पोर्टल पर, UDISE प्लस पोर्टल पर जब हम छात्रों को जोड़ते हैं तो इसमें आपने ध्यान दिया होगा कि छात्र का आधार नंबर भी लगता है, लेकिन कई बार छात्र का आधार नंबर नहीं होता है, तब ऐसी कंडीशन में हम ट्वेल्व टाइम नाइन अर्थात जो एन ए वाला ऑप्शन है उस ऑप्शन से छात्र को जोड़ लेते हैं।
आधार के स्थान पर हम 12 टाइम जो है 9 फिल कर देते हैं और छात्र ऐड हो जाता है। तब ऐसी कंडीशन में छात्र का जो पीएएन नंबर है वो अलग जारी होता है। लेकिन पता चला कि छात्र जब किसी अन्य संस्था में गया तो उस संस्था ने उसके ओरिजिनल जो वास्तविक आधार नंबर है उस आधार नंबर से उसे ऐड कर लिया। तब ऐसी कंडीशन में हमें इसकी सूचना देना है कि जो आपका पीएएन नंबर है, इस पीएएन नंबर से और डेट ऑफ बर्थ से उस संस्था में आपको छात्र को जुड़वा देना है। और जैसे ही छात्र उस संस्था में ऐड होगा तो छात्र का जो नाम है आपके ड्रॉप बॉक्स वाली सूची से हट जाएगा। अब जिस संस्था में वो छात्र ऐड होगा वहाँ पर आ, उसका जो आधार है वो अपडेट हो जाएगा, तो संबंधित पीएएन नंबर से वो छात्र है उस संस्था में ऐड कर दिया जाएगा। तो इस स्थिति से छात्र यहाँ से हटेंगे। इसके दो ही तरीके हैं जिससे छात्र का जो नाम है वो इस सूची से हटेगा। पहला तरीका कि यदि छात्र शाला त्यागी है, आपने सर्वे किया और वो आने लगा आपकी शाला में, तो सिंपली आप इंपोर्ट कर लें और छात्र को यहाँ से हटा दें। दूसरा तरीका कि यदि वो किसी अन्य शाला में अध्ययनरत है तो इसका जो सर्वे आपने किया है इसकी जानकारी आप अपने वरिष्ठ कार्यालय में दे दें, जहाँ से जो जिला स्तर पर जानकारी दे दी जाएगी और इस प्रकार से जो छात्र है संबंधित शाला में मैप कर दिया जाएगा और जैसे ही संबंधित शाला में छात्र मैप होगा वो आपके ड्रॉप बॉक्स से हट जाएगा। तो इसमें सबसे पहले आपको सर्वे का कार्य करना है, क्योंकि विभाग की नज़र में जो छात्र ड्रॉप बॉक्स में है वो शाला त्यागी हैं। तो आपके पास में पर्टिकुलर जो रीज़न है छात्रों का वो होना चाहिए कि किस कारण से छात्र यहाँ पर आ रहा है। तो आप अपने पास में कारण रखें और वरिष्ठ कार्यालय को इसकी सूचना दे दें, क्योंकि लगातार ड्रॉप बॉक्स से छात्रों के नाम हटाने के लिए या फिर छात्रों को इंपोर्ट करने के लिए मैसेज आ रहे हैं और भविष्य में इन छात्रों के लिए आपको सर्वे करना पड़ेगा, इनकी जानकारी आपको कार्यालय में देना होगा। तो आशा है UDISE प्लस पोर्टल के ड्रॉप बॉक्स में छात्रों की जो सूची प्रदर्शित हो रही है इस संबंध में आप जानकारी समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।